सतगुरु रूपी प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. मैनू है आस तेरी, तू आसरा है मेरा, तेरी याद विच ही बीते मेरा सांझ ते सवेरा। झोली च मेरी हीरा मुर्शद ने जदों दा पाया, खुशियां च नच्चे ओ बाबू मेरी रूह ने गीत गाया। तलियां च नूर दस के हुण दस हुण नसदा गया हनेरा। जब से सतगुरु ने ये दो तलियों में राम दिखाया है, मेरा अज्ञानता का अंधकार दूर हो गया है। सतगुरु सच्चे पातशाह का ही सहारा है, इसी की आस है। इसने हमारी झोली में ये अनमोल हीरा डालकर हमारे जन्म मरण के बंधन खत्म कर दिए हैं, हमें मुक्ति का रास्ता दिखा दिया है। सतगुरु के चरणों में जो भी नतमस्तक हो जाता है, जो श्रद्धा भाव से आ जाता है, जो भी श्रद्धा भाव से अर्पण समर्पण कर देता है, ये सतगुरु निरंकार उसके भाव को स्वीकार कर लेता है। ये भावना श्रद्धा देखता है। जिस चाहे इसकी शरण में कोई धन दौलत से अमीर आ जाए या जिसके पास धन दौलत नहीं है कोई गरीब आ जाए, अगर वो श्रद्धा और भावना से, श्रद्धा और भाव से नतमस्तक हो रहा है तो सतगुरु उसको अपने चरणों में स्थान दे देता है। ऐसे ही दासी एक story आप जी के चरणों में शेयर करने जा रही है, आप जी परवान करें। साध संगत जी कहते हैं, एक दिन प्रभु यीशु एक ऐसे स्थान पर बैठे हुए थे जहां पास में एक दान पात्र रखा हुआ था। लोग आते और खूब सारे सिक्के डालकर चले जाते। प्रभु ने ध्यान से देखा कि हर कोई उस पात्र में सिक्के डालने के बाद अभिमान महसूस कर रहा है। कुछ ही देर बाद एक गरीब महिला आई और उसने उस पात्र में दो सिक्के डाले और चुपचाप वहाँ से चली गई। यीशु ने अपने शिष्यों को बुलाकर पूछा, सबसे ज़्यादा सिक्के डालने वाला दानी है या कम सिक्के डालने वाला है? शिष्यों ने बड़े आत्मविश्वास के साथ उत्तर दिया, सबसे ज़्यादा सिक्के डालने वाला ही दानी होता है, दानी होता है। प्रभु ने सुना तो बोले, नहीं, तुम सभी का सोचना गलत है।
इस गरीब महिला ने भले ही थोड़े सिक्के डाले हों, मगर परमेश्वर की नज़र में इन सिक्कों की कीमत दूसरों द्वारा डाले गए सिक्कों से कहीं अधिक है। शिष्यों ने इसका कारण जानना चाहा तो प्रभु यीशु बोले, इसका कारण यही है कि अमीर लोगों ने जो सिक्के डाले हैं उन्हें उनकी ज़रूरत नहीं थी, जबकि असली त्याग तो उस गरीब महिला ने किया है। उसे इनकी ज़रूरत होते हुए भी उसने सत्कर्म के लिए अपनी जमा पूंजी दे डाली है। इसका कारण यही है कि जो सतगुरु के चरणों में पूर्ण समर्पण के साथ आता है, जो अभिमान नहीं करता है, वही सही मायनों में सबसे बड़ा होता है। इस तरह सतगुरु निरंकार हमें समझाते हैं, सतगुरु हमें समझाते हैं कि जो श्रद्धा वाली भावना लेकर नतमस्तक हो जाता है वह सब कुछ पा जाता है। ऐसे ही कहते हैं। अध्यात्म में सिमरन के महत्व का अनुमान भी इसी बात से लगाया जा सकता है कि आदिकाल से ही संतों, महात्माओं, ऋषियों, मुनियों ने नाम सिमरन पर ही सबसे अधिक जोर दिया है। ब्रह्मज्ञानी को नामी की जानकारी परम श्रद्धेय सतगुरु से प्राप्त हो जाती है, परंतु केवल जानकारी हो जाने से ही समस्या का हल नहीं हो सकता जब तक कि हम गुरु ने जो हमें नाम धन से माला माल किया है उसे अपने हृदय में स्थान नहीं देते और कहते हैं कि गुरु द्वारा दिया गया ज्ञान यदि हमें याद ही नहीं रहता या हम इसे भूल जाते हैं तो हम ना अपने आप को ही लाभ ले सकते हैं और ना ही हम किसी और का भला कर सकते हैं। ज्ञान हमारी अनुभूति में आए और हम अपना और सारे मानव समाज का कल्याण कर सकें, इसके लिए ज़रूरी है हमें सिमरन रूपी धागे से बंधना होगा। तभी हमें भगवान श्री कृष्ण जी के वचन जो परमात्मा को सब जगह देखते हैं और सब कुछ परमात्मा से देख में देखते हैं, इसको हम बिल्कुल स्पष्ट कर पाएंगे। भाव का परिचय देते हुए भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं, मैं निराकार रूप से सारे संसार में व्याप्त हूँ, अर्थात निरंकार प्रभु सब जगह है। सब कुछ जड़ चेतन निरंकार प्रभु में ऐसे गुथा हुआ है जैसे फूल माला में पिरोए जाते हैं।
इसी तरह निरंकार प्रभु परमात्मा वह धागा है जिसमें चर अचर जड़ चेतन पिरोया हुआ है। धागे के बिना माला का कोई अस्तित्व नहीं होता। चाहे फूल कितने मर्जी इकट्ठे कर लें, फूलों का कितना बड़ा ढेर भी पड़ा हो, लेकिन जब तक धागा नहीं होता तब तक वो धागे में पिरोए नहीं जा सकते। इसी तरह सारा संसार ही एक प्रकार की माला है जो परमात्मा रूपी धागे में गुथा हुआ है, परंतु संसार की चकाचौंध में हम भूल जाते हैं कि हम परमात्मा रूपी माला में पिरोए हुए सुंदर फूल हैं और इसके बिना माला के रूप में हमारा कोई अस्तित्व ही नहीं है। इसलिए जीवन के लिए निरंकार प्रभु की अनिवार्यता बहुत ज़्यादा सिद्ध है। निरंकार प्रभु को अपने जीवन में अपनाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए कहा जा सकता है कि सिमरन वह धागा है जो हमें परमात्मा से जोड़ता है, या भगत और भगवान को, या गुरसिख और सतगुरु को एक रूप प्रदान करता है। पवित्र श्री सुखमनी साहब जी में हमें समझाया जाता है, सिमरो सिमर सिमर सुख पावो, कल क्लेश तन माहे मिटावो। सिमरन से न केवल सुख की प्राप्ति होती है बल्कि काल के दुख दरिद्र का भी नाश हो जाता है। आगे नाम सिमरन की महिमा का वर्णन करते हुए कहा गया है, प्रभ कै सिमरन गर्भ ना बसै, प्रभ कै सिमरन दुख जम नसै, प्रभ कै सिमरन काल पर हरै, प्रभ कै सिमरन दुश्मन टरै। निरंकार प्रभु का सिमरन इतना शक्तिशाली है कि के प्रभाव के कारण जीव जन्म मरण के चक्कर से मुक्त हो जाता है। काल व अन्य शत्रु उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाते। जो भगत प्रभु का सिमरन करते हैं उनकी महिमा का वर्णन करते हुए कहा गया है, प्रभ को सिमरे से धनवंते, प्रेम को सिमरे से पतिवंते, प्रभ को सिमरे से जन परवान, प्रभ को सिमरे से पुरख प्रधान। सिमरन की महिमा गाते हुए संपूर्ण avtar vani में शहनशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज का कहना है, स्वास स्वास ऐसे दा सिमरन, ऐसे नाल प्यार करां, नजरा सावे हरदम मेरे, रज रज मैं दीदार करा। शहंशाह जी समझा रहे हैं कि मैं हर पल हर श्वास में इसी का सिमरन करूं, इसी के साथ प्यार करूं और मेरी नज़रों के सामने ये हरदम है, इसलिए मैं इसका रज रज कर दीदार करूं। यहाँ भगत अपनी मन की अवस्था का वर्णन करते हैं कि सच्चे बादशाह, अपना हर श्वास मैं तेरे ऊपर कुर्बान कर दूं, मैं तुझ पर बलिहारी जाऊं और सिमरन करते हुए मैं इससे एकाएक हो जाऊं, इसके प्रति प्यार से इतना भर जाऊं कि यह हर समय मेरी आंखों के सामने है और मैं इसका दीदार करता रहूं। सिमरन का वर्णन करते हुए sampuran avtar vani शब्द नंबर सैंतीस में शहंशाह जी समझा रहे हैं, निरंकार जो चेते रखे हरदम चेहरे नूर रहे। निरंकार जो चेते रखे दुख ओदे तो दूर रहे। कहती याद करे जो बंदा मन ते ओदी जीत रहे। ऐदी याद करे जो बंदा हरदम निर्मल चीत रहे। यहाँ शहंशाह जी समझा रहे हैं कि जो निरंकार को हर पल अपने मन में बसा कर रखता है, इसका सिमरन करता है, उसके चेहरे पर हर समय खुशी रहती है। जो निरंकार को अपने मन में बसा कर रखता है, दुख उसके नज़दीक नहीं आता है। इसकी याद जो इंसान करता है उसकी मन पर उसका वश रहता है, वो अपने मन को कंट्रोल में करके रखता है, वो मन को जीत लेता है। जो इस परमपिता परमात्मा की याद अपने मन में बसा कर रखता है, उसका हृदय हरदम साफ रहता है, निर्मल रहता है, वो अंदर बाहर से पाक साफ हो जाता है। इस तरह सिमरन की महिमा का जिक्र करते हुए संत शिरोमणि तुलसीदास जी भी रामचरितमानस में लिखते हैं, कलयुग केवल नाम आधारा, सिमर सिमर नर उतरहि पारा। कलयुग में प्रभु के नाम का सिमरन ही मानव का सबसे बड़ा सहारा है। सिमरन से मानव भवसागर से पार उतर जाता है और जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो जाता है। ब्रह्म ज्ञान देते समय परम श्रद्धेय सतगुरु मुख्य रूप से तीन काम अनिवार्य रूप से करने को हमें कहते हैं, वे हैं सत्संग, सेवा और सिमरन। यहाँ नाम सिमरन का अर्थ है गुरु द्वारा दिए गए नाम या मंत्र का सिमरन। तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। ये हमारा मूल मंत्र है, ये हमारा सिमरन है। हम संगत तो करते हैं, सेवा में भी अपनी सामर्थ्य के अनुसार योगदान देते हैं, लेकिन सिमरन की ओर ध्यान कम ही रहता है। यदि हम नियमित रूप से सिमरन नहीं करते तो गुरु की आज्ञा पूर्ण नहीं होती और सिमरन रूपी धागे की कमी में हमारा निरंकार प्रभु सतगुरु से ध्यान नहीं जुड़ पाता। गुरु आज्ञा में रहना ही गुरसिख का धर्म है, इसलिए हमको सिमरन में को भी अपने जीवन में सत्संग और सेवा के साथ स्थान देना है। नाम सिमरन श्रीमद् भगवत गीता के अनुसार एक प्रकार का श्रेष्ठ यज्ञ है। यह बात भगवान श्री कृष्ण जी ने अपने परम भगत अर्जुन से कही कि यज्ञों में मैं जप यज्ञ हूँ। सिमरन से ही शब्द और सूरती का मिलान होता है और भगत परम अवस्था को प्राप्त होता है। पुरातन महापुरुषों और सतगुरु देव के वचनों को यथारूप मानना होगा, अन्यथा हम भगत या गुरसिख कहलाने के अधिकारी नहीं बन सकते हैं। महापुरुषों ने यहाँ तक कह दिया है कि जे घट सिमरन राम को सो नर मुक्ता जान, ते ही नर हरि अंतर नहीं नानक साची मान। अर्थात जो व्यक्ति प्रभु को निरंतर याद करते हैं, निरंकार को हर समय याद रखते हैं, वह बंधन मुक्त होकर परम पद के अधिकारी हो जाते हैं और वह इतने महान हो जाते हैं कि उसमें और भगवान में कोई अंतर नहीं रहता है। इस तरह हमने हर समय अपना ध्यान सिमरन में भी लगाना है। सेवा सिमरन में तो लगा, सेवा सत्संग में तो लगाना है, सिमरन में भी अपना ध्यान लगाना है। sampuran hardev vani में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज शब्द नंबर 90 में हमें समझा रहे हैं, ए मन सिमरन कर, सिमरन ही जीवन का आधार है। कि ए मन, मन को कहा गया है कि ये मन तू सिमरन कर ले, ये सिमरन ही तेरे जीवन का सहारा है।
सिमरन करने वाला जन ही भव से होता पार है। जो सिमरन करता है वही इस संसार से पार हो सकता है। जैसे जल में मछली, ऐसे निरंकार में वास तेरा। आगे समझाया गया है कि हे इंसान, जिस तरह मछली का सहारा पानी होता है, मछली पानी के बिना जीवित नहीं रह सकती, ऐसे ही तेरा भी निरंकार में वास होना चाहिए। तू हर समय ये संसार, ये समुंदर में बैठा है, इस सागर में बैठा है, ये निरंकार हर जगह है। इस संसार, इस सागर में, इस निरंकार के सागर में रहते हुए इसका हर पल एहसास करना है। जिस तरह मछली पानी का एहसास करती है, हर समय पानी में रहती है और पानी के बिना जीवित नहीं रह सकती, इसी तरह है इंसान, तू इस निरंकार में रह रहा है, ये निरंकार ही तेरा सहारा है, इसका तूने सिमरन हर पल करते रहना है। इसका हुआ एहसास तुझे और डोले ना विश्वास तेरा। जब तुझे इसका एहसास होगा तो तूने अपने विश्वास को भी डुलायमान नहीं करना है। पल पल तू भयभीत होगा, हरि को जो विसराएगा, अगर तू इस निरंकार को भूल जाएगा तो तू हर समय डरा डरा ही रहेगा, तेरे मन में हर समय डर ही रहेगा। जो निरंकार से डरता है फिर वो किसी से भी नहीं डरता, और जो निरंकार से नहीं डरता उसे फिर संसार डराता है। हरि का सिमरन करने से ही भय से मुक्ति पाएगा। जब हरि का सिमरन होगा तो किसी प्रकार का भी डर नहीं होगा, डर से फिर मुक्ति मिल जाएगी। तेरी रक्षा करने वाला अंग संग ये निरंकार है। ये निरंकार हर पल इंसान की रक्षा करता है, गुरसिख की रक्षा करता है। गुरसिख कब बनता है? जब सतगुरु के चरणों में आकर इस निरंकार को देख लेता है तो फिर वो ज्ञानी महापुरुष बन जाता है। इसका ही सहारा तूने लेना बारंबार है। यहाँ पर भी सतगुरु बाबा जी हमें समझा रहे हैं कि हमने हर पल इस निरंकार का ही सहारा लेना है, यही सहारा सच्चा है। बाकी संसार के सहारे तो सब झूठे हैं, कोई किसी के काम आने वाला नहीं है। यही सहारा लोक में भी रक्षा करने वाला है और परलोक में भी रक्षा करने वाला है।
सिमरन की कमी ना आए, स्वास स्वास में सिमरन हो, सिमरन की कमी ना आए, इसकी हमने कमी नहीं आने देनी है। हमने हर श्वास में इसका सिमरन करना है। श्वास श्वास सिमरो गोविंद, मन अंतर की उतरे चिंद। श्वास श्वास सिमरन करने से मन की सारी चिंताएं ये निरंकार प्रभु हर लेता है। फिर हम इसके आगे जिक्र करते हैं, फिक्र ये अपने आप करता है। कहे हर देव तन मन जीवन सब मालिक को अर्पण हो। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने सारे ही शब्द का सारांश हमें समझा दिया है कि हमने तन भी और मन भी इस सतगुरु के आगे समर्पित कर देता, कर देना है। मन बेचे सतगुरु के पास, ते सेवक के कारज राज। जो अपने मन को सतगुरु के चरणों में समर्पित कर देता है उसके सारे कारज पूर्ण हो जाते हैं, उसे किसी प्रकार की भी कोई कमी नहीं आती है। साध संगत जी, दासी सभी के लिए सतगुरु माता जी से यही अरदास करती है, सच्चे पातशाह सभी सिमरन में लगे रहें, आप जी ने ही इतनी ताकत देनी है और दासी के साथ सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। और ये विचार करते हुए दासी से बहुत सी गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों को भी आप जी क्षमा कर देना और सभी मिलकर सिमरन करें जी। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.